Hello class 10 CBSE board के स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बच्चे बहुत अच्छे होंगे और बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। 4 मार्च का जो साइंस का पेपर होने वाला है उसके लिए हम 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ गए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, हमने इससे पहले भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो डाला था, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां पर वो वीडियो भी देख लीजिए, वहां हमने डिटेल से सारे क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। तो अभी मैं 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस का लेके आ गया हूं कि बहुत रिसर्च करने के बाद आपके सामने लेके आया हूं। तो ये क्वेश्चंस को भी आप पढ़ के जाए। देखो भाई, मैं ये नहीं कह रहा कि सारा का सारा यही आ जाएगा, बस ये क्वेश्चंस भी आप पढ़ लो। आपने अभी पूरे साल भर जितनी पढ़ाई की है वो तो की ही है, उसके अलावा आप ये भी 10 क्वेश्चंस जरूर पढ़ के जाओ। ठीक है, यहां से भी सवाल निरंतर सीबीएसई 10 सालों से कर रही है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, समय भी नहीं है हम लोग के पास, गमाएंगे भी नहीं। पहला क्वेश्चन है, what happens when quicklime reacts with water, also write its chemical equation. बच्चों क्या होगा जब क्विकलाइम का रिएक्शन वाटर के साथ हो जाओ हो जाए? तो क्विकलाइम जो होता है ना बच्चों, वो होता है CaO, calcium oxide. तो अगर कैल्शियम ऑक्साइड है और उसका रिएक्शन वाटर के साथ हो रहा है, तो कभी भी कैल्शियम ऑक्साइड का रिएक्शन वाटर के साथ हो जाए, देखो क्विक लाइम को ही कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं, तो कैल्शियम ऑक्साइड का रिएक्शन वाटर के साथ हो जाए तो यहां पर बनता है CaOH का whole twice, that is calcium hydroxide, और प्लस में यहां पर हीट भी निकलती है। ठीक है, समझ में आया? तो मैंने इसका आप डायरेक्ट लिख सकते हो इसमें कि when quicklime react with water then calcium hydroxide is formed and along with heat, heat भी इस रिएक्शन में हीट भी निकल रही होती है, और इसका केमिकल इक्वेशन भी मैंने लिख दिया। और ये जो रिएक्शन होती है हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, because इस रिएक्शन में हीट भी प्रोड्यूस हो रही है, that's why this reaction is also exothermic reaction. Okay, next question को डिस्कस कर रहे हैं, why does milk man add a small amount of baking soda to fresh milk. देखो भाई, कह रहा है कि मिल्क मैन जो होते हैं वो बेकिंग सोडा, थोड़ा मात्रा में बेकिंग सोडा क्यों मिलाते हैं फ्रेश मिल्क को पाने के लिए। मेरा क्वेश्चन फिर से आप सुन ले कि जो मिल्क मैन होते हैं, है ना, वो मिल्क के अंदर कुछ मात्रा में बेकिंग सोडा क्यों मिलाते हैं एकदम फ्रेश मिल्क पाने के लिए। हमारा देखो इसका डायरेक्ट मैं आंसर देता हूं, ये जो मिल्क मैन होते हैं और हमारा जो ये मिल्क मिल्क जो जब जैसे ही मिल्क निकलता है गाय से, काऊ से जो मिल्क निकल रहा होता है, तो उस समय मिल्क का जो पीएच होता है 7 से नीचे होता है, तो उस समय मिल्क एसिडिक होता है। ठीक है ना, तो उस समय मिल्क एसिडिक होता है। अब क्या है, मिल्कमैन अब एसिडिक होगा तो भाई समझ सकते हो वो अच्छा नहीं है स्वास्थ्य के लिए, हेल्थ के लिए। तो वहां पर मिल्कमैन कुछ अमाउंट में क्या डाल देते हैं, बेकिंग सोडा डाल देते हैं। बेकिंग सोडा होता है बेसिक नेचर का, बेकिंग सोडा हम लोगों का बेसिक नेचर का होता है, ठीक है, बेसिक नेचर का। तो बेकिंग सोडा अगर बेसिक नेचर का है तो जैसे ही मिल्क हमारा जो है एसिडिक है तो एसिड और बेस मिलके क्या होता है, वहां पर थोड़ा न्यूट्रल हो जाता है और वहां पर जो मिल्क का जो पीएच होता है वो बैलेंस हो जाता है। इसीलिए मिल्क मैन जो है भाई मिल्क का पीएच बैलेंस करने के लिए कुछ अमाउंट में बेकिंग सोडा मिला देता है, ठीक है। अब आगे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ए मच्छर, ए भाई साहब मेरे बोर्ड पे मच्छर क्या कर रहा है भाई, तू अपना काम कर। चलो तीसरा नंबर क्वेश्चन है, why ionic compounds does not conduct electricity. और यहां पे एक और यहां पर हम देना चाहेंगे इन सॉलिड स्टेट, ठीक है, ये मैं लिखना भूल गया, इन सॉलिड स्टेट, ये मैंने पूरा किया नहीं, वेरी सॉरी। आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों नहीं करते हैं, तो इसका मैं सीधा एकदम आंसर दूंगा, क्योंकि सॉलिड स्टेट में जो आयंस होते हैं वो सॉलिड स्टेट में, एक minute very sorry, solid state में हम लोगों का जो आयंस होता है किसमें, हमारा आयोनिक कंपाउंड में, वो फ्री नहीं होते हैं, फ्री नहीं होते हैं। तो भाई आप सिंपल सा इसका आंसर मैं देना चाहूंगा कि आयोनिक कंपाउंड में सॉलिड स्टेट में जब आयोनिक कंपाउंड होता है तो उससे इलेक्ट्रिसिटी इसीलिए नहीं पास कर पाती है क्योंकि सॉलिड स्टेट में आयोनिक कंपाउंड अगर सॉलिड स्टेट में रहेगा तो उसके अंदर जो आयंस होते हैं वो फ्री नहीं होंगे, एक दूसरे से बंधे होंगे। अब कोई भी एक दूसरे से बंधा हुआ है तो वो तो फ्री है ही नहीं, मूव कर ही नहीं सकता, तो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं करती, इसीलिए आयोनिक कंपाउंड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है, ठीक है, this is the reason. Okay चलो भाई तीसरा क्वेश्चन हो गया। चौथा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, व्हाट इज एम्फोटेरिक ऑक्साइड। देखो भाई एम्फोटेरिक ऑक्साइड को अगर आप डिस्कस करना चाहते हो, मतलब याद करना चाहते हो, एकदम सिंपल सा बात बताता हूं कि ऐसा ऑक्साइड, समझो ऐसा ऑक्साइड जिसके अंदर एसिड वाला भी गुण पाया जाएगा और जिसके अंदर बेसिक वाला भी गुण पाया जाएगा, वही ऑक्साइड एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है। और इसका एग्जाम्पल अगर देना चाहो तो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जिंक ऑक्साइड और उसके साथ साथ एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये दोनों एग्जाम्पल फेमस है, ठीक है। ऐसा ऑक्साइड जिसके अंदर एसिड और बेस दोनों वाला गुण पाया जाए तो वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है, एग्जाम्पल ZnO और Al2O3। अब अगला है होमोलोगस सीरीज जो होता है, होमोलोगस सीरीज क्या होता है कि दो कंजिक्यूटिव मेंबर्स के जो कंपाउंड होते हैं उन दोनों के बीच में जो अंतर होता है, मॉलिक्यूल्स की बात करें तो वो क्या होता है, CH2 molecules का डिफरेंस होता है, ठीक है।
समझ में आया? और मास की बात करें तो 14 यूनिट मास का डिफरेंस होता है। और जो होमोलोगस सीरीज होता है उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है कि जितने भी होमोलोगस सीरीज, कोई भी मेंबर अगर आप बात कर लो, किसी भी फैमिली मेंबर, जैसे हम अल्कोहल की बात कर ले तो उसमें जितने सारे कंपाउंड होंगे उनका फिजिकल प्रॉपर्टी धीरे धीरे क्या होगा, जैसे ही टॉप से बॉटम आएंगे हम लोग होमोलोगस सीरीज में, अगर ऊपर से नीचे आएंगे तो उसका जो है ना मास में, यानी उसका जो मास होता है उसमें क्या होगा, बदलाव आएगा, धीरे धीरे चेंज आएगा। तो वहां पर जो है ना फिजिकल चेंज आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर अल्कोहल के पूरे फैमिली की बात करें तो उसका केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होता है, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होता है। तो होमोलोगस सीरीज में जो होते हैं कि हमारा केमिकल प्रॉपर्टीज तो सेम होता है, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंस हो जाता है, क्योंकि भाई उसका जैसे उसका मास बढ़ेगा तो उसके अंदर और भी सारी चीजें बढ़ने लगेंगी, ठीक है, समझ में आया? तो होमोलोगस सीरीज में बात करें तो फिजिकल प्रॉपर्टीज हर एक कंपाउंड का डिफरेंट डिफरेंट होगा, है ना, और हमारा जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो तो सेम रहने वाला है। तो ये आप कर लेना, होमोलोगस सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्सटाइल नेचर ऑफ कार्बन की बात करें तो भाई वर्सटाइल नेचर कार्बन का जो है ना एक वर्सटाइल नेचर होता है, जिसके वजह से कार्बन बड़ा बड़ा कंपाउंड बनाता है, बड़ा बड़ा कंपाउंड। वो दो प्रॉपर्टी आपको मैं बताता हूं, पहला है, अ, कैटिनेशन, पहला है कैटिनेशन और दूसरा है हमारा टेट्रावेलेंसी। टेट्रावेलेंसी, यही दो प्रॉपर्टी के कारण कार्बन बहुत बड़ा बड़ा कंपाउंड बनाता है, ठीक है। तो अगला सेवन नंबर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्या है, human heart, digestive system, nephron, reflex arc, male and female reproductive system और न्यूरॉन का भी, न्यूरॉन, ये सारे का डायग्राम एकदम कंप्लीट आप कर लो। अभी टाइम है, एक दिन का टाइम है, आप कर सकते हो। तो ये सारा डायग्राम आप लोग कंप्लीट कर लेना, क्योंकि इन्हीं में से दो क्वेश्चंस जो डायग्राम है, दो डायग्राम आ ही जाएगा, तो इसको कर लेना, ठीक है। अगला है आठवां नंबर क्वेश्चन है न्यूटन डबल प्रिज्म इफेक्ट। भाई ये तो बहुत ईजी है। पहले आप क्या करो, पहले आप उल्टा ले लो प्रिज्म और उसके बाद सीधा ले लो। तो यहां से व्हाइट लाइट पास करवाए तो यहां पर सेवन कलर में क्या हुआ, डिवाइड हुआ, फिर ये सेवन कलर जो है यहां पर बाहर निकला ऐसे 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 ऐसे, और उसके बाद सारा सेवन कलर जो है एक बार में मिल गया, और फिर यहां से जो भी निकला, यहां पर हमने एक व्हाइट स्क्रीन लगाया हुआ था, तो जो भी कलर यहां पे आ रहा है उसका डायग्राम भी आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। समझ में आया न्यूटन डबल प्रिज्म इफेक्ट, ठीक है। और न्यूटन डबल प्रिज्म इफेक्ट में जो सारे कंसेप्ट है वो भी पढ़ लेना। आगे बात करते हैं nine number, state Ohm's law. Ohm's law क्या होता है भाई? ओम्स लॉ क्या होता है कि किसी भी आ, मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर अगर रखो तो किसी भी कंडक्टर से जो इलेक्ट्रिक करंट पास करता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, पोटेंशियल डिफरेंस के, ठीक है। तो ये आप स्टेटमेंट याद कर लेना। और इसका जो ग्राफ आता है भी आई ग्राफ, जो कि हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है, तो वो भी आई ग्राफ भी अच्छे से कर लेना, यहां से भी सवाल आते हैं। अगला है factors on which resistance of a conductor depend. किन किन फैक्टर्स पे किसी भी कंडक्टर का रेजिस्टेंस डिपेंड करता है? तो भाई कंडक्टर के लेंथ पे, है ना, कंडक्टर के एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे कितना मोटा है वो, उसके साथ साथ टेम्परेचर पे और उसके साथ साथ कंडक्टर किस मटेरियल का बना है इस पर भी डिपेंड करता है। तो अगर आ, भाई ये अगर आप लिखना चाहते हो तो जल्दी से लिख लो, चलो स्क्रीनशॉट भी कर सकते हो। तो ठीक है स्टूडेंट्स, आपने लिख लिए होंगे। ये तो वीडियो इंपॉर्टेंट थी ही, लेकिन इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक और वीडियो है जो आपको डेफिनेटली देखनी ही चाहिए। उसमें भी हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो कि इंपॉर्टेंट है हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। उसमें हमने न्यूमेरिकल्स भी डिस्कस किया है, तो वह वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वो वीडियो भी आप जरूर देखिए, ठीक है। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम सोशल साइंस का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोग के लिए लेके आएंगे, ठीक है। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।